हेलो फ्रेंज, आप मीता वश्नोई, आज हम लोग देखेंगे कुछ इंडोर प्लांट्स और नाम भी बताऊंगी कौन-कौन से प्लांट आप इंडोर बहुत एजिली ग्रो कर सकते हैं और वो कौन-कौन से एर प्यूरिफाइंग प्लांट्स होते हैं जो आपके घर के अंद पोथौस है पोथौस की एक वराइटी है नियॉन क्लाइकी लीव होती है अन्य इसका नाम नियॉन है यह मनी प्लांट है सिंपल सिंपल गोल्ड़न पोथा है यह भी चोटा टेबल टॉप के लिए है यह हम लोग का Marble Queen Pothos है Marble Queen इसलिए इसका नाम है क्योंकि इसकी Leaves का दिखिए थोड़ा सा फरक है Variegation थोड़ा सा फरक दिखेगा आपको इन में इसमें Golden Pothos में और Neon Pothos में यह वाला प्लांट है Blushing Philodendron इसकी Stems थोड़ी Maroon कलर की होती है नाम है इसका Blushing Philodendron और यह जो Neon से कलर की Leaves है गोल्ड कलर की Leaves है यह है Salon Gold Philodendron और यह सारी Variety बहुत प्रिटी और घर में इंडोर रखी भी बहुत अच्छे से ग्रो करती है और सब इंडोर एर प्यूरिफाइंड प्लांट है इनके इलावा भी कुछ और प्लांट हैं जो इंडोर बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत एर क्वालिटी इंप्रूफ करते हैं उनमें से Snake Plant है Snake Plant की सब Variety आप इंडोर रख सकते हैं और यह बहुत Low Light बहुत Low Maintenance Plant है जिसमें बहुत सारी क्वालिटी आपको मिलेंगी जो आपकी एर क्वालिटी को इंप्रूफ करेंगी यह वाला प्लांट Snake Plant Whale Fin है जब यह बड़ा हो जाएगा तो इसकी लीफ भी बड़ी हो जाती हैं यह है Honey और Drop Variety में है Birds Ness Kind और यह छोटे कंटेनर में लगावा है इसके अलावा आप बहुत सारे Syngonium रख सकते हैं यह Syngonium थोड़ी छोटी लीफ वाला है बड़ी लीफ वाला बड़ा प्लांट भी आप अंदर घर के रख सकते हैं Stand पे बहुत खुबसूरत लगता है यह सब छोटे प्लांट है जो छोटे कंटेनर में लगे वे हैं इसके अलावा आप रख सकते हैं Spider Plants Spider Plants भी अंदर इंडो रखावा Table पे, Corners पे बहुत खुबसूरत लगता है वा इनके Spiders भी लगे वे खुबसूरती प्लांट की और बढ़ाते हैं अगर आपको और भी प्लांट के बारे में information चाहिए तो आप मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं और subscribe Thanks for watching